हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सभी लोग। Welcome back to a new video. तो आज की वीडियो में हम चैप्टर नंबर सेवन जिसका नाम है structural organisation in the animals, इसकी रीडिंग करने वाले हैं। इसके मैं कुछ टर्म्स है, कुछ नोट्स है, एनसीईआरटी के जो बुक है, एनसीईआरटी की बुक है इलेवंथ क्लास की, उसके जो नोट्स है बायोलॉजी के वो बताने जा रहा हूँ। तो ये बिल्कुल लाइन टू लाइन उसके नोट्स है, जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो इसके अंदर लिख रखी है और जो इंपॉर्टेंट नहीं है उसको छोड़ रखा है। बाकी डायग्राम तो एनसीईआरटी के सारे के सारे इंपॉर्टेंट होते हैं, तो डायग्राम आप एनसीईआरटी में से जो भी इसमें से बच रहे हैं वो एनसीईआरटी में से आप कर लीजिएगा। तो जल्दी से चलती है, स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। सबसे पहले अपन को दे रखा है सेल जंक्शंस के बारे में। सेल जंक्शंस क्या होते हैं? In nearby all animal tissue specialised junctions provide structural and functional link between the individual cells. Structural and functional link provide करवाते हैं इंडिविजुअल सेल्स, यानी uh, अगर दो सेल्स है उनके बीच में लिंक आ रहा है कोई भी, तो वो किसकी वजह से होता है? सेल जंक्शन की वजह से। There are three type of cell junction. ये सेल जंक्शन होते हैं तीन तरह के हो सकते हैं। तो सबसे पहले है टाइट जंक्शन। टाइट जंक्शन का क्या काम होता है? Tight junction plasma membrane of the adjacent cells are fused at the intervals. ये एडजेसेंट सेल्स की जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है कुछ इंटरवल्स पे फ्यूज्ड होती है और ये हेल्प करते हैं to stop substance from the leaking across the tissue. अगर कोई भी सब्सटेंस है वो लीक हो रहा है तो उसको रोकते हैं ये। तो उसके बाद में अडहेरिंग जंक्शन की बात करें तो अडहेरिंग जंक्शन का क्या काम होता है? Perform the connecting function to keep neighbouring cells together. Connecting function काम काम करते हैं और दो अडहेरिंग दो पास की जो सेल्स होती है उनको एक साथ रखने का काम करते हैं। फिर उसके बाद में गैप जंक्शन, इनका काम होता है facilitate the cells to communicate with each other. Cell को फैसिलिटेट करवाते हैं to communicate with each other by connecting the cytoplasm of the adjoining cells for the rapid transfer of the ions. ये साइटोप्लाज्म को ही कनेक्ट कर देता है, गैप जंक्शन होता है, साइटोप्लाज्म को कनेक्ट कर देता है for the rapid transfer of the ions, small molecules, sometime big molecules. फिर उसके बाद में types of the fundamental element tissue. Animal tissue कुछ फंडामेंटल जो है उनके कौन कौन से टाइप्स हो सकते हैं। तो सबसे पहले है एपिथेलियम, कनेक्टिव, मस्कुलर, न्यूरल, ये चार टाइप होते हैं, एपिथेलियम, कनेक्टिव, मस्कुलर और न्यूरल। एपिथेलियम की बात करें तो फ्रीली सरफेस पे प्रेजेंट होते हैं ये सारे के सारे, और protection, secretion, excretion, absorption, sensory and reception, reproduction का काम करते हैं। फिर उसके बाद में कनेक्टिव टिश्यू होता है inside the body, in organs and other tissue below the skin, skin के बिलो होते हैं कनेक्टिव टिश्यू। फिर उसके बाद में होल्डिंग और बाइंडिंग, किसी चीज़ को पकड़ दे अपन, किसी चीज़ को बांध रहे हैं, support, support, transport of the calcination, transport and calcination, protection and storage का काम करते हैं। फिर उसके बाद में मस्कुलर टिश्यू की बात करें तो इनसाइड इनसाइड मूवेबल पार्ट्स, जो भी मूवेबल पार्ट्स होती है जैसे अपनी आर्म्स होते हैं उनके अंदर होते हैं, मूवमेंट एंड लोकोमोशन में हेल्प करते हैं। फिर उसके बाद में ये हेल्प करते हैं मूवमेंट एंड लोकोमोशन के अंदर। फिर उसके बाद में new nerve tissue, nerve tissue होते हैं सेंट्रल नर्वस सिस्टम और एवरी पेरिफ एवरी ऑर्गन के अंदर पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में होते हैं, सेंट्रल नर्व सी एन एस में होते हैं और पी एन एस पे होते हैं। और कम्युनिकेशन एंड कंट्रोल का काम होता है इनका, कम्युनिकेशन एंड कंट्रोल का मतलब सेल टू सेल कम्युनिकेट करना और कंट्रोल करना, उस चीज़ का काम होता है। फिर उसके बाद में एनिमल टिश्यू का अपन को जो वो तो पिछला वाला था वो रफली दिखा दिया हुआ था, अब दिया हुआ है असली चीज़ कि एपिथेलियम, कनेक्टिव, मस्कुलर, न्यूरल चार प्रकार के होते हैं। तो सबसे पहले आता है एपिथेलियम। एपिथेलियम के अंदर दो तरह के होते हैं, एक सिंपल होता है, एक कंपाउंड होता है। तो एपिथेलियम है अपना, एपिथेलियम के अंदर दो होते हैं, एक सिंपल और एक कंपाउंड। तो दो प्रकार के होते हैं। सबसे पहले अपन देखने वाले सिंपल को, सिंपल को देख रहे हैं सबसे पहले अपन। तो सिंपल होता है composed of the single layer of cells. ये क्या है, एक ही लेयर ऑफ सेल्स से मिलकर बने होते हैं सिंपल वाले। और functions as the lining of the body cavities and ducts and tubes. Body cavity, duct और ट्यूब को लाइन करने का ये काम करते हैं, मतलब उनकी लाइनिंग करने का काम करते हैं। फिर उसके बाद में सबसे पहले देखिए स्क्वाइमस। स्क्वाइमस क्या होती है, थिन लेयर, इस सिंगल लेयर होती है। अब सारी की सारी स्क्वाइमस, क्यूबोइडल, कॉलमिनार एंड सिलिएटेड होगी। ये सारी की सारी क्या होगी, सिंगल लेयर ही होगी, लेकिन अब ये इनकी शेप, शेप में डिफरेंट होगा। तो इसका स्क्वाइमस क्या होती है, single layer of flatten cells. Flatten cells present होती है इसके अंदर, found in the walls of blood vessels, blood vessels, walls of blood vessels and air sacs of lungs के अंदर पाई जाती है। खोल गेट, खोल गेट, खोल गेट, खोल। Blood, walls of blood vessels and air sacs of lungs के अंदर ये पाई जाती है। फिर उसके बाद में आती है क्यूबोइडल। क्यूबोइडल होती है, इसमें क्यूब लाइक सेल्स होती है, वो लाइन के अंदर अरेंज होती है एकदम। फिर उसके बाद में found in the ducts of the gland and tubular part of the nephron. दो चीज़ के अंदर पाई जाती है, एक डक्ट ऑफ ग्लैंड है, एक tubular part of nephron. Nephron का जो ट्यूबुलर पार्ट होता है उसके अंदर पाई जाती है। फिर उसके बाद में कॉलिमिनार की बात करें, कॉलिमिनार क्या होती है, सिलेंडर सेल्स। अगर सेल्स है वो ऐसे सिलेंडर टाइप में है तो उनको बोलते हैं कॉलिमिनार सेल्स। तो कॉलिमिनार सेल्स पाई जाती है। और फ्रीली फ्री सरफेस में है माइक्रोविलाई। इनकी जो सरफेस है उसके ऊपर माइक्रोविलाई यानी छोटे छोटे से माइक्रोविलाई भी ऐसे प्रोजेक्शन टाइप में भी हो सकते हैं। फिर उसके बाद में found in the inner lining of the stomach and intestine. अब ये स्टमक और इंटेस्टाइन के अंदर पाई जाती है, जैसे अपन को पता है म्यूकोसा के अंदर वो होती है। म्यूकोसा के अंदर क्या होती है, माइक्रोविलाई प्रेजेंट होता है म्यूकोसा के अंदर, तो स्टमक और इंटेस्टाइन के अंदर पाई जाती है। फिर उसके बाद में सिलिएटेड की बात करें, और ये सिलिएटेड और सिलिएटेड में क्या होता है, कॉलिमिनार और cuboidal cells with the cilia. अगर सीलिया के साथ में प्रेजेंट है ये इन दोनों में से कोई भी, कॉलिमिनार और क्यूबॉइडल, तो कॉलिमिनार होती है वो तो ऐसे होती है, आ, ये क्या बोलते हैं, लंबी टाइप में होती है कॉलिमिनार, और क्यूबॉइडल होती है कुछ ऐसे, तो क्यूबॉइड क्यूबॉइडल क्यूब टाइप में होती है। तो ये इन दोनों के ऊपर अगर सीलिया प्रेजेंट है, सीलिया प्रेजेंट है तो अपन क्या बोल देंगे, ये कौन सी है, वो सिलिएटेड है। तो सिलिएटेड है, move particles and mucus into the specific direction. ये इनका काम होता है, पार्टिकल्स को मूव करती है in the specific direction, particles को और म्यूकस को मूव करवाती है स्पेसिफिक डायरेक्शन के अंदर in the bronchioles and fallopian tube. जैसे फैलोपियन ट्यूब हो गया, उसके अंदर जो एग होता है उसका मूवमेंट किसके कारण होता है, तो वो सिलिएटेड सेल्स होती है वहाँ पे, इसके कारण ही होता है। फिर उसके बाद में कंपाउंड की बात करें तो compound made up of more than two layer of cells, more than one layer of cells से मिलकर बने होते हैं। Provide the protection against the chemical and the mechanical stresses. Chemical और मैकेनिकल स्ट्रेसेस के अगेंस्ट प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाते हैं। फिर उसके बाद में cover dry surface of the skin, skin की जो ड्राई सरफेस होती है उसको कवर करने का काम करते हैं। Moist cavity, pharynx, inner lining of the ducts of salivary glands and pancreatic ducts, इनकी आ, मतलब ड्राई सरफेस होती है उनको कवर करने का काम करते हैं। फिर उसके बाद में ग्लैंडुलर एपिथेलियम की बात करें तो ग्लैंडुलर एपिथेलियम में दो प्रकार होते हैं, एक तो एक्सोक्राइन ग्लैंड्स और एक एंडोक्राइन ग्लैंड। एक्सोक्राइन हो गया, जेड एक्स से याद कर लो, जेड आएगा एंजाइम, है ना, एक्सोक्राइन जेड एंजाइम सिक्रेट करती है। और एक्सोक्राइन होगी आ, मतलब सिक्रेट म्यूकस, ये म्यूकस सलाइवा ऑयल सिक्रेट करती है, मिल्क एंड डाइजेस्टिव एंजाइम्स, ये सारी चीज़ें सिक्रेट करती है। और product release through the ducts. अब ये एक्सोक्राइन हो गए, एक्सोक्राइन में क्या होता है, डक्ट की डक्ट होते हैं और डक्ट के थ्रू रिलीज होता है। और एंडोक्राइन जो होती है वो हार्मोन रिलीज करती है पहली बात तो, और दूसरे डायरेक्टली फ्लूइड के अंदर जैसे कि ब्लड होता है उसके अंदर क्या है रिलीज हो जाते हैं एंड बाथिंग द ग्लैंड, और ग्लैंड को बात करवा देते हैं सीधा। फिर उसके बाद में कनेक्टिव टिश्यू की बात करें तो कनेक्टिव टिश्यू क्या करते हैं, आ, सबसे पहले एपिथेलियम हो गया, एपिथेलियम एपिथेलियम कनेक्टिव टिश्यू हो गया। एपिथेलियम के बाद में आ, एक बार रुक जाओ, तो जैसे कि मैंने बताया था एपिथेलियम के बाद में कनेक्टिव आएगा, फिर मस्कुलर आएगा, फिर न्यूरल आएगा। तो कनेक्टिव अब अपन पढ़ने वाले हैं, तो कनेक्टिव को पढ़ने के लिए जल्दी से चलते हैं नीचे के लिए। आ, तो यहाँ पे दे रखा है कनेक्टिव टिश्यू। कनेक्टिव टिश्यू क्या करते हैं, link and support the tissues and organ of the body. Body के ऑर्गन्स और टिश्यूज़ होते हैं उनको लिंक एंड सपोर्ट करने का काम करते हैं। फिर उसके बाद में कनेक्टिव टिश्यू की बात करें तो कनेक्टिव टिश्यू दो प्रकार के हो सकते हैं, एक तो प्रॉपर कनेक्टिव टिश्यू, एक specialised connective tissue. Proper connective tissue क्या होता है, loose connective tissue and dense connective tissue दो पार्ट में डिवाइड होते हैं। और उसके बाद में स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू होते हैं, ये स्केलेटल टिश्यू हो गए, फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू हो गए। स्केलेटल टिश्यू और फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू दो प्रकार में डिवाइड होते हैं। तो प्रॉपर को अपन ने loose connect loose connective tissue and dense connective tissue दो प्रकार में डिवाइड कर दिया। जो लूज होते हैं उसमें एरुलर और एडिपोस, लूज के अंदर कौन कौन से होते हैं, एरुलर और एडिपोस होते हैं। और वैसी जगह डेंस की बात करें तो डेंस कनेक्टिव टिश्यू में होते हैं अपने पास डेंस रेगुलर और डेंस इरेगुलर। डेंस रेगुलर के अंदर अपने पास दो प्रकार हो गए अपने पास, डेंस रेगुलर और डेंस रेगुलर। तो उसके बाद में डेंस रेगुलर की बात करें अपन तो लीगामेंट और टेंडन, दो पार्ट है इसके, लीगामेंट और टेंडन। लीगामेंट थोड़ा नीचे छुपा हुआ है, तो लीगामेंट और टेंडन किसके, इसके डेंस रेगुलर। अगर रेगुलरली अरेंज है ये सारी चीज़ें तो क्या बोलते हैं, लिगामेंट और टेंडन हो गए डेंस कनेक्टिव टिश्यू में। उसके बाद में स्केलेटल टिश्यू की बात करें तो स्केलेटल टिश्यू में दो ही होते हैं, अपन को पता ही है, बोन्स एंड कार्टिलेज। कार्टिलेज होती है जो पहले की होती है, फिर उसके बाद में वो बोन में कन्वर्ट कर जाती है। फिर उसके बाद में फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू की बात करें तो दो ही होते हैं अपने पास, ब्लड एंड लिम्फ, दो प्रकार के होते हैं फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू। फिर उसके बाद में loose connective tissue, loose connective tissue एक एक होता है डेंस कनेक्टिव टिश्यू, अपन इसकी बात कर रहे हैं। तो लूज कनेक्टिव टिश्यू, पहले लूज कनेक्टिव टिश्यू पढ़ेंगे, फिर उसके बाद में डेंस कनेक्टिव टिश्यू पढ़ेंगे। तो लूज कनेक्टिव टिश्यू सबसे पहले अपन पढ़ते हैं। तो लूज कनेक्टिव टिश्यू में बात करें, has cells and fibre loosely arrange in the semi fluid ground substance. इसमें क्या है, लूजली अरेंज होते हैं और in the semi fluid ground substance, semi fluid ground substance के अंदर। और उसके बाद में एरुलर टिश्यू हो गया, जैसे कि present beneath the skin, areolar tissue हो गया, वो बिनीथ the skin present होता है, स्किन के नीचे प्रेजेंट होता है। एरुलर ये क्या होता है, जैसे मान लो अपनी स्किन है, स्किन के नीचे प्रेजेंट होता है। इसमें क्या होता है, फिब्रोब्लास्ट, मैक्रोफेजेस और मास्ट सेल। इसके अंदर फिब्रोब्लास्ट, फिब्रोब्लास्ट होता है, मैक्रोफेजेस होती है और mast cell, F M M, ये याद रख लेना, स्किन के नीचे प्रेजेंट होते हैं। और ये स्किन है, है ना, ये स्किन याद रख लेना, इसको ये स्किन है, स्किन के नीचे प्रेजेंट होते हैं, fibroblast macrophages and mast cell होती है इसके अंदर। Serve as the support framework for the epithelium, epithelium को सपोर्ट फ्रेमवर्क प्रोवाइड करवाने का काम करते हैं। ये जो एपिथेलियम है इसको सपोर्ट फ्रेमवर्क प्रोवाइड करवाने का काम करते हैं। फिर उसके बाद में एडिपोज टिश्यू की बात करें, लोकेटेड बीनीथ the skin, ये भी क्या होता है, स्किन के नीचे ही लोकेटेड होते हैं और are specialised to store fats, लेकिन ये क्या करते हैं, फैट स्टोर करते हैं, है ना। अब ये भी स्किन के नीचे और होते हैं और फैट स्टोर करने का काम करते हैं, तो ये फैट स्टोर करने का काम करते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। फिर उसके बाद में डेंस डेंस कनेक्टिव टिश्यू की बात करें तो डेंस कनेक्टिव टिश्यू में fibrobla fibre and fibre and fibroblast होते हैं और कंपैक्टली पैक्ड, कंपैक्टली पैक्ड होते हैं और रेगुलरली अरेंज्ड होते हैं। फिर उसके बाद में डेंस इरेगुलर और डेंस इरेगुलर, रेगुलर और इरेगुलर की बात करेंगे, डेंस इरेगुलर की बात करें तो collagen fibres are present in the rows, जो कॉलेजन फाइबर्स होते हैं ना वो किसमें, रोज के अंदर प्रेजेंट होते हैं। टेंडन अटैच, अब टेंडन होगा, टेंडन की याद रखो, टेंडन होगा वो किससे, muscle to bone, tendon muscle to bone, muscle to bone connect करने का काम करेगा टेंडन, है ना। और लीगामेंट की बात करें, लीगामेंट में तो आपको बल्ब याद रखना है, बल्ब, बी एल बी, तो बल्ब, लीगामेंट, बल्ब, बल्ब याद रखो तो आ, क्या बोन टू बोन कनेक्ट करने का काम करेगा लीगामेंट, ये लीगामेंट है बोन टू बोन कनेक्ट करने का काम करेगा। फिर डेंस इरेगुलर की बात करें तो अपन, तो इसमें क्या होता है, डेंस इरेगुलर में collagen fibre, collagen fibre and fibroblast are कम,
वो तुम्हारे पास बजरी है क्या?
हाँ नहीं, डेंस इरेगुलर की, डेंस इरेगुलर की बात करें तो इसमें जो फाइब्रोब्लास्ट और फिब्रोब्लास्ट और कोलेजन फाइबर्स होते हैं वो क्या होता है, डिफरेंटली अरेंज होते हैं, मतलब कहीं पे भी कोई भी प्रेजेंट होता है।
बजरी है तुम्हारे पास?
फिर उसके बाद में this tissue is present in the skin, और ये कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, स्किन के अंदर प्रेजेंट होते हैं ये। फिर उसके बाद में specialised connective tissue, specialised connective tissue वो तो थे कनेक्टिव टिश्यू, अब उसी के स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू की बात करें अपन, जैसे कि मैं आपको डायग्राम में बता देता हूँ पहले से, ये प्रॉपर कनेक्टिव टिश्यू की बात कर लिया अपन ने, लूज लूज कनेक्टिव टिश्यू और डेंस कनेक्टिव टिश्यू, ये एरुलर और adipose, dense regular, dense irregular की बात कर ली। फिर उसके बाद में स्केलेटल टिश्यू, जो स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू है उसके अंदर स्केलेटल टिश्यू और फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू, इन दोनों की बात करने वाले हैं। तो जल्दी से चलते हैं, इनको पढ़ते हैं। स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू के अंदर सबसे पहले अपन देखें कार्टिलेज होता है। Cartilage is made up of the chondrocytes and collagen fibres, तो दो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। कार्टिलेज किसका बना होता है, कॉन्ड्रोसाइट्स एंड कोलेजन फाइबर्स का बना होता है with the intercellular material. Intercellular material is solid, intercellular material होता है वो सॉलिड होता है एंड that is compression, और कंप्रेशन यानी दबा दबने से रोकता है उसको, पिचकने से रोकता है। Present in the tip of the nose, nose के टिप में प्रेजेंट होता है एंड ईयर जॉइंट, ईयर के जॉइंट्स में प्रेजेंट होता है, ईयर के अंदर, आउटर ईयर के अंदर और जॉइंट्स के अंदर प्रेजेंट होता है। कौन नोज के अंदर प्रेजेंट होता है, आउटर ईयर के अंदर प्रेजेंट होता है और कुछ जॉइंट्स होते हैं उनके बीच में प्रेजेंट होते हैं। फिर उसके बाद में बोन्स की बात करें अपन तो bones, bones in the ground substance is rich in the calcium salts and collagen fibres. इसके अंदर calcium salts and collagen fibres के अंदर आ, क्या होता है, रिच होता है कोई भी जो ग्राउंड सब्सटेंस होता है वो calcium salts and collagen fibres के अंदर, और ये होता है chondrocytes and collagen fibres present होते हैं। कोलेजन फाइबर्स तो दोनों के अंदर प्रेजेंट होंगे क्योंकि ये बोन्स है, बोन्स के अंदर कोलेजन फाइबर्स तो होंगे ही, लेकिन इसकी बात करें कॉन्ड्रोसाइट्स होते हैं इसके अंदर और इसके अंदर कैल्शियम सॉल्ट्स बन जाते हैं वही चीज़। तो कैल्शियम salts and collagen fibers fibers osteocytes are present in the lumen. Lumen के अंदर जो लिक्विड होता है पार्ट उसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। Bone support and protect the softer tissue, support and protect का काम करती है सॉफ्टर टिश्यूज़ का एंड ऑर्गन्स का। They interact with the skeletal muscles, और ये स्केलेटल मसल्स होता है उसके साथ में इंटरेक्ट करती है to bring about the movements, और मूवमेंट्स लेके आती है bone marrow in some bones. कुछ बोन्स के अंदर जो बोन मेरो होता है is the site of blood form, blood cell formation, वो ब्लड सेल फॉर्मेशन का साइट होती है। कुछ बोन मेरो होता है किस सेल के अंदर, तो bone marrow is the site of blood cell formation, RBC का फॉर्मेशन होता है वहाँ पे, जैसे कि आपको पता ही होगा। फिर उसके बाद में ब्लड की बात करें तो ब्लड क्या होता है, fluid connective tissue consist of plasma and blood cells. Plasma होता है उसके अंदर और ब्लड सेल्स होती है कुछ, जो W B C R B C कुछ भी हो सकती है। तो blood connective fluid connective tissue होता है। तो ये सबसे पहले देख ही लेते हैं। तो वस्कुलर टिश्यू की बात होती है, इसमें सबसे पहले वस्कुलर टिश्यू दो प्रकार के होते हैं, एक तो ब्लड और लिम्फ। ब्लड और लिम्फ दो प्रकार के होते हैं, ब्लड और लिम्फ। लिम्फ क्या होता है, और लिम्फ में ओनली प्लाज्मा और ल्यूकोसाइट होती है। ल्यूकोसाइट मतलब डब्ल्यू बी सी होती है, ल्यूकोसाइट मतलब डब्ल्यू बी सी होती है। तो प्लाज्मा होता है, एक तो प्लाज्मा होता है जो आ, मतलब प्लाज्मा जिसमें लिक्विड पार्ट होता है और कुछ नहीं होता, तो प्लाज्मा एंड डब्ल्यू बी सी होती है। फिर उसके बाद में अगर ब्लड की बात करें तो ब्लड के अंदर प्लाज्मा हो गया, फॉर्म्ड एलिमेंट्स होते हैं, plasma plus formed elements. Plasma तो दोनों के अंदर ही होता है, प्लाज्मा ये चेक कर लो। और इसमें यहाँ पे फॉर्म्ड एलिमेंट्स होते, ब्लड के अंदर फॉर्म्ड एलिमेंट्स होंगे और लिम्फ के अंदर क्या हो गया, ओनली ल्यूकोसाइट्स होंगे। फिर उसके बाद में फॉर्म्ड एलिमेंट्स में दो प्रकार के होते हैं, एक तो ब्लड कैप्सूल्स होते हैं और एक ब्लड प्लेटलेट्स होती है। ब्लड कैप्सूल्स और ब्लड प्लेटलेट्स होती है। तो ब्लड कैप्सूल्स के अंदर होती है एरिथ्रोसाइट्स आरबीसी और ल्यूकोसाइट्स डब्ल्यूबीसी होती है। तो ब्लड प्लेटलेट्स तो अपन को पता ही है जो रक्त को आ, मतलब आ, थक्का जमाने में आ, काम करती है। फिर उसके बाद में ल्यूकोसाइट्स का हो गया डब्ल्यूबीसी। ल्यूकोसाइट्स को दो पार्ट में डिवाइड किया गया, एक तो ग्रैनुलोसाइट्स और एक ग्रैनुलोसाइट्स। ग्रैनुलोसाइट्स जिनके अंदर छेद पाए जाते हैं, मतलब छोटे छोटे से पोर्स होते हैं, और एक ग्रैनुलोसाइट्स जिनके अंदर पोर्स नहीं होते हैं। फिर उसके बाद में ग्रैनुलोसाइट्स की बात करें तो न्यूट्रोफिलस, इसेनोफिलस एंड बेसोफिलस, तीन पार्ट में डिवाइड किया गया, न्यूट्रोफिलस, इसेनोफिलस एंड बेसोफिलस। फिर उसके बाद में एक ग्रैनुलोसाइट्स की बात करें तो मोनोसाइट्स एंड लिम्फोसाइट्स, दो प्रकार में डिवाइड किया गया, मोनोसाइट्स एंड लिम्फोसाइट्स। खोल। फिर उसके बाद में अगर अपन बात करें मस्कुलर टिश्यूज़ की, तो मस्कुलर टिश्यूज़ में अपन को दे रखा है कि long contractile cells are called as the fibres. Long और contractile cells called as the fibres bring about the movements and locomotion. अब मस्कुलर टिश्यूज़ की बात करें तो अपने पहले पहले अपन ने बात कर ली है किसकी, एपिथेलियम कनेक्टिव की बात कर ली है, एपिथेलियम के कनेक्टिव की। अब मस्कुलर की बात करें तो ये लॉन्ग कॉन्ट्रेक्टाइल सेल्स सेल्स होती है जिनको फाइबर्स बोला जाता है, bring about the movements and locomotion के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होती है। तो ये तीन प्रकार की सेल्स होती है इसके अंदर, तो इन तीन प्रकार की सेल्स को पढ़ते हैं सबसे पहले। तो ये सबसे पहले होती है स्केलेटल मसल्स, फिर smooth muscles and cardiac muscles. Skeletal muscles होती है स्ट्रेटेड होती है, और अब पहले ओनली अपन स्केलेटल मसल्स के बारे में बात कर लेते हैं। स्केलेटल मसल्स की बात करें तो स्ट्रेटेड होती है, closely attach to the skeletal bones. जो स्केलेटल बोन्स होती है, बोन्स होती है ना स्केलेटन की, उनसे अटैच होती है।
होती है वो वाली मसल्स होती है और long cylindrical and multinucleated fibres होती है। लॉन्ग होती है, सिलेंड्रिकल होती है और खूब सारे न्यूक्लियस होते हैं, मल्टी न्यूक्लिएटेड फाइबर्स होते हैं। फिर उसके बाद में बात करें नॉन स्ट्रेटेड की, तो नॉन स्ट्रेटेड में कुछ आ, मतलब स्मूथ मसल्स की बात करें तो स्मूथ क्या मसल्स क्या होती है, नॉन स्ट्रेटेड होती है, मतलब ऐसे टेढ़ी मेढ़ी होती है, और स्ट्रेटेड मतलब ये सीधी होती है। फिर उसके बाद में नॉन स्ट्रेटेड होती है, forms forms wall of the internal organs, जो अंदर के ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं अपने बॉडी के अंदर, like the blood vessels, stomach, intestine, stomach and intestine के अंदर क्या होती है, ये प्रेजेंट होती है। फिर उसके बाद में स्पिंडल लाइक होती है और यूनिन्यूक्लिएटेड फाइबर्स होती है, मतलब ऐसे टाइप में होती है। एक बार मैं आपको बताऊं तो ये ऐसी तरह की होती है और यूनिन्यूक्लिएटेड फाइबर्स होता है, मतलब एक ही न्यूक्लियस इसके अंदर प्रेजेंट होता है, तो यूनिन्यूक्लिएटेड फाइबर्स होते हैं। फिर उसके बाद में बात करें अपन कार्डियक मसल्स की, तो कार्डियक मसल्स होती है striated with the inter interconnected disc, interconnected disc for communication. ये क्या होती है, स्ट्रेटेड होती है, वैसे तो सीधी होगी लेकिन इनमें क्या होगी, इंटरकनेक्टेड डिस्क होगी, कुछ डिस्क प्रेजेंट होती है फॉर the communication, यानी कम्युनिकेशन के लिए। अगर at the heart wall, heart की वॉल होती है, जो दीवार होती है उसके अंदर प्रेजेंट होती है। फिर उसके बाद में शॉर्ट सिलेंड्रिकल यूनिन्यूक्लिएटेड फाइबर्स होते हैं, शॉर्ट सिलेंड्रिकल होते हैं, छोटे छोटे सिलेंड्रिकल होते हैं और यूनिन्यूक्लिएटेड मतलब एक ही न्यूक्लियस होता है इसके अंदर, ऐसे वाले फाइबर्स होते हैं। फिर उसके बाद में चलते थोड़ा सा आगे, ये वाली बात अपन निकल ली है। फिर उसके बाद में अपन न्यूरल टिश्यू पे आते हैं सीधा, तो न्यूरल टिश्यू जो कि फोर्थ पार्ट है अपन ने पढ़ लिया सबसे पहले एपिथेलियम, कनेक्टिव, मस्कुलर, और अब बात बारी है न्यूरल टिश्यू की। तो neural tissue, neurons are the functional unit of the excitable cells. जो भी एक्साइटेबल सेल्स होती है उनकी क्या होता है, फंक्शनल यूनिट की बात करें तो वो न्यूरॉन्स होते हैं। Neuroglia is made up of more than half of the volume of the neural tissue. Neural tissue का हाफ ऑफ वॉल्यूम होता है वो किससे बना होता है, न्यूरोजिलिया सेल से बन के बना होता है। They protect and support the neurons, और ये सपोर्ट एंड प्रोटेक्ट करती है न्यूरॉन्स को, न्यूरॉन्स होते हैं उनको सपोर्ट एंड प्रोटेक्ट करने का काम करती हैं। फिर उसके बाद में अपन आ जाते हैं कॉकरोच पे। कॉकरोच का पूरा जो साइंटिफिक नेम है वो है Periplaneta americana. Periplaneta americana phylum है आर्थ्रोपोडा और क्लास है इसकी इंसेक्टा। तो ये पूछा जा सकता है Periplaneta America americana phylum Arthropoda है, आर्थ्रोपोडा फाइलम के अंदर आता है और क्लास है इसकी इंसेक्टा, इंसेक्टा क्लास के अंदर। हैबिटाट की बात करें तो habitat cockroach is terrestrial, terrestrial ज़मीन पर रहने वाला, नॉक्टर्नल ऑमनीवेरस, ऑमनीवेरस होते हैं मतलब अंडे देने वाले होते हैं। नॉक्टर्नल मतलब रात को, रात को भी इनको दिखाई देता है, रात को दिखाई देने, नाइट विजन वाले होते हैं। और ऑमनीवेरस होते हैं अंडे ऑमनीवेरस यानी अंडे देने वाले, और क्या बोलते हैं ऑमनीवेरस मतलब दोनों चीज़ें खाने वाले। एक होता है हर्बीवोरस, कार्निवोरस एंड ऑमनीवोरस। हर्बीवोरस जो घास खाते हैं, कार्निवोरस होते हैं जो मांस खाते हैं, और ऑमनीवोरस होते हैं जो दोनों खाते हैं। तो दोनों खाने वाले होते हैं, यूनिसेक्सुअल होते हैं। और ओविपेरस, ओविपेरस इंसेक्ट होते हैं, ओविपेरस मतलब एग्स देने वाले होते हैं। और body covered by chitinous body इनकी जो होती है, इनकी जो बॉडी होती है वो chitinous hard exoskeleton of the hard plates कॉल्ड the sclerites. Sclerites से कवर्ड होती है, मतलब काइटिनियस का हार्ड इस एक्सोस्केलेटन बना होता है, जिस हार्ड प्लेट्स होती है उसको स्क्लेराइटिस बोला जाता है, उससे कवर्ड होती है इनकी बॉडी। फिर उसके बाद में मॉर्फोलॉजी की बात करें इसकी, तो मॉर्फोलॉजी में सबसे पहले आता है अपने पास हेड। हेड के अंदर देखें तो triangular formed of fusion of six segment, तो ये छः सेगमेंट से मिलकर बना होता है। इसका हेड होता है वो छः सेगमेंट के से मिलकर बना होता है। और bear a pair of antenna, एक पेयर ऑफ एंटीना होता है, कंपाउंड आई होती है, mouth part consist of the labrum, labrum यानी अपर वाला लिप, यानी ऊपर वाला जो होठ होता है लैब्रम हो गया, और लैबियम हो गया लोअर लिप, लैबियम, लैब्रम और लैबियम दो होते हैं। फिर उसके बाद में a pair of mandibles, mandible a pair होता है मैंडिबल्स के मतलब लोअर जो, और मतलब ए पेयर ऑफ मैंडिबल्स मतलब ऊपर जो होता है, और मैक्साइल यानी लोअर जो, जो की बात हो रही है यहाँ पे, तो मैंडिबल और मैक्साइल, मैंडिबल मैक्साइल अपर और लोअर जो। फिर उसके बाद में hypopharynx act as the tongue, hypopharynx होता है वो टंग की तरह काम करता है। फिर उसके बाद में थॉरेक्स की बात करें, हेड हो गया, थॉरेक्स की बात करें, थॉरेक्स में तीन सेगमेंट होते हैं, prothorax, mesothorax and metathorax, pro meso and meta, pro meso and metathorax. तो तीन, तीन थॉरेक्स में डिवाइड होता है। तो bear two pairs of the wings, दो पेयर ऑफ विंग्स होते हैं। क्या होता है, टू पेयर ऑफ विंग्स होते हैं, दो पेयर होते हैं विंग्स के भी। तो एक होता है फोर विंग, एक होता है हिंड विंग। फोर विंग जो आगे वाला होता है, हिंड विंग जो पीछे वाला होता है। फोर विंग होता है जिसको टैगमिन बोला जाता है, टैगमिन, टैगमिन बोला जाता है, और ये मेसोथोरैक्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं। तीन पार्ट देखे थे अपन ने, प्रोथोरैक्स, मेसोथोरैक्स एंड मेटाथोरैक्स। तो मेसोथोरैक्स के अंदर एक विंग होता है, ये पंख एक होगा किसके अंदर, मेसोथोरैक्स के अंदर। तो मेसोथोरैक्स के अंदर होगा एक, जिसको बोलेंगे अपन टिंगमन, है ना, टैगमिना, टैगमिन, टैगमिना बोलेंगे, टिगमन बोल, टैगमिना बोलेंगे। फिर उसके बाद में हिंड विंग होता है वो ट्रांसप्लांट होता है, हिंड विंग होता है वो मेटाथोरैक्स में होता है और वो ट्रांसप्लांट होता है, बिल्कुल आर पार दिखने वाला होता है, ट्रांसप्लांट होता है और मेम्ब्रेनियस होता है और मेटाथोरैक्सिक के अंदर, मेटाथोरैक्स के अंदर प्रेजेंट होता है। फिर उसके अंदर three pair of the legs, तीन पेयर ऑफ लेग होते हैं in the thoracic segment. Thoracic segment के अंदर ये जो थोरेक्स होता है उसके अंदर तीन पेयर ऑफ लेग्स होते हैं, one pair in each thoracic segment. एक पेयर इसके अंदर होगा, एक पेयर इसके अंदर होगा और एक पेयर इसके अंदर होगा, मतलब ऐसे एक जोड़ी पेयर इसके अंदर, एक जोड़ी इसके अंदर और एक जोड़ी इसके अंदर। तो प्रो, मिसो और मेटा तीनों थोरेक्स के अंदर क्या होता है, थोरेक्स यानी जो पेट की बात कर रहे हैं, तो तीनों पेटों के अंदर मतलब तीन जो लाइनिंग होती है उन तीनों लाइनिंग में क्या होता है, एक एक पेयर होते हैं, एक एक पेयर ऑफ पेयर होते हैं। फिर उसके बाद में अपन बात करें एब्डोमेन की, तो थोरेक्स यानी तो वक्षस्थल हिंदी में बोला जाता है, बाकी थोरेक्स आपको पता ही होगा शायद इंग्लिश मीडियम होंगे तो। तो उसके बाद में अपन बात करें एब्डोमेन की, तो एब्डोमेन होता है वो टेन सेगमेंट में बटा होता है। एब्डोमेन होता है ना इसका, वो कितने सेगमेंट में बटा होता है, टेन सेगमेंट में।
वो कॉकरोच का टेन सेगमेंट के अंदर बटा होता है और bear a pair of the long, लंबा और segmented anal cerci. Anal cerci in both the sexes, दोनों के दोनों सेक्स होते हैं, मतलब मेल और फीमेल दोनों के अंदर एनल सिरसाई तो प्रेजेंट होगा ही। And e pair of the short and unjointed anal style, short और अनजॉइंटेड जो आ, मतलब जॉइंट नहीं रहता वो एनल स्टाइल प्रेजेंट होता है ओनली मैन के मेल के अंदर। Only with the seven segment, only seven segment is boat shaped. और मेल के अंदर जो सेवन सेगमेंट होता है वो बोट शेप्ड होता है, मतलब मेल के अंदर की बात करें, इन मेल्स मेल्स के अंदर देखें तो सेवन सेगमेंट होता है वो कैसे होता है, बोट शेप्ड होता है, मतलब ऐसे टाइप में होता है। फिर उसके बाद में थोड़ा सा आगे चल के बात करें तो also the anus anus and the genital aperture. Anus होता है, एनस जहाँ से क्या बोलते हैं एक्सक्रीट आउट होता है कोई भी वेस्ट मटेरियल है। और जेनिटल पॉर्च जेनिटल अपर्चर है uh, वो क्या होता है at the hind end, hind end में यानी पीछे वाली uh, पीछे वाले जो एंड होते हैं, मतलब टेंथ सेगमेंट नाइन्थ सेगमेंट ऐसे वहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। Genital aperture surrounded by the external genitalia. Genital aperture होता है वो एक्सटर्नल जेनिटेलिया से सराउंड होता है, जिसको बोला जाता है गोनेपोफेसिस और फेलोमियर बोला जाता है। गोनेपोफेसिस और फेलोमियर बोला जाता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर उसके बाद में बात करें male cockroach and female cockroach के अंदर डिफरेंस की, तो मेल कॉकरोच होता है उसका एब्डोमेन क्या होता है, लॉन्ग होता है। अब मेल कॉकरोच का जो एब्डोमेन होगा वो लॉन्ग होगा और नैरो होगा, लॉन्ग एंड नैरो होगा। और उसके बाद में फीमेल फीमेल कॉकरोच का एब्डोमेन होगा वो क्या होगा, शॉर्ट होगा, होगा तो शॉर्ट लेकिन ब्रॉड होगा, शॉर्ट एंड ब्रॉड होगा, है ना। ये शॉर्ट एंड ब्रॉड हो गया, ये लॉन्ग लॉन्ग होगा लेकिन नैरो होगा, है ना। ये लॉन्ग लेकिन नैरो होगा और ये शॉर्ट लेकिन ब्रॉड होगा, ब्रॉड यानी फूला हुआ ज़्यादा होगा। तो उसके बाद में बात करें all nine sterna are visible, इसके अंदर नाइन स्टर्ना आर विजिबल होते हैं, मतलब पूरे के पूरे नौ स्टर्ना विजिबल होते हैं। और इसमें only seventh sternum fused with the eight ninth sterna, इसके अंदर सेवन स्टर्ना ही क्या होते हैं विजिबल होते हैं। और जो सातवां होता है ना वो आठ नौ, आठ और नौ के साथ में क्या होता है फ्यूज्ड होता है, तो ओनली सात ही विजिबल होते हैं। फिर उसके बाद में anal style is present. Anal style जैसे अपन ने देखा था एनल स्टाइल किसके अंदर होता है, मेल के अंदर प्रेजेंट होता है ओनली, तो फीमेल के अंदर वो नहीं होता। फिर उसके बाद में चलते हैं थोड़ा सा आगे, तो यहाँ पे बता रखा है anatomy, study of morphology of internal organs. Anatomy होता है अंदर के जो ऑर्गन्स होते हैं उनकी अपन मॉर्फोलॉजी यानी उनको देखे बाहर से देखने में कैसे दिखाई देते हैं, तो वो होती है एनाटॉमी। एलिमेंट्री कैनाल की बात करें, divided into the foregut, midgut and hindgut. Alimentary canal होता है वो तीन पार्ट में डिवाइड होता है, तो foregut, midgut and hindgut. तो फोरगट की बात करें तो फोरगट चला जाता है अपना कहाँ तक, गिजार्ड तक, और ये हिपैटिक सीके से हो जाता है स्टार्ट अपना कौन सा, मिडगट, हिपैटिक सीके मिडगट से स्टार्ट हो जाता है। फिर उसके बाद में आ, ये हिंडगट आ गया यहाँ पे, है ना। तो ये फोरगट, फोरगट हो गया और हिपैटिक सीके से अलग हो गया, फिर यहाँ पे हिंडगट अलग हो गया। तो ये तीन पार्ट होते हैं, तो फोरगट, मिडगट और हिंडगट तीन पार्ट में डिवाइड होता है। तो फोरगट की बात करें तो माउथ सबसे पहले अपन ह्यूमन की भी बात करें तो ह्यूमन में भी ऐसे ही होता है। तो माउथ फेरिंग्स आता है, फिर उसके बाद में ईसोफेगस आता है। ईसोफेगस के बाद में वो क्रॉप गिजार्ड जो अपने स्टमक होता है वहीं पे ये क्रॉप होता है। क्रॉप क्या करता है, फूड को स्टोर करने का काम करता है। गिजार्ड क्या करता है, इसके बाद में आता है गिजार्ड, वो काम करता है फूड को ग्राइंड करने का, ग्राइंडिंग ऑफ the food. और उसके बाद में हिपेटिक सीके आते हैं, एक junction of the fore and midgut. Fore and midgut का क्या होता है, एक जंक्शन होता है विद सिक्रेट डाइजेस्टिव जूस। जो डाइजेस्टिव जूस को सिक्रेट करता है, मतलब जो फूड है जिसका ग्राइंडिंग हो चुकी है गिजार्ड के अंदर, उस चीज़ को ग्राइंड, गिजार्ड के अंदर जिसकी ग्राइंडिंग हो चुकी है उस चीज़ को क्या है, अ, अ, मतलब डाइजेस्टिव जूस सिक्रेट करता है ताकि वो उसको पचाया जा सके, डाइजेस्ट किया जा सके। फिर हिंडगट की बात करें तो हिंडगट में जैसे अपने, अ, अपने होता है, अ, अपने होता है duodenum, jejunum, ileum, caecum, colon and rectum, ये सारी चीज़ें प्रेजेंट होती है। लेकिन इसके अंदर क्या होती है, इलियम के साथ में इलियम, कॉलन एंड रेक्टम, कोई की सीकम नहीं होती है इसके पास में, तो इलियम, कॉलन एंड रेक्टम, ये तीन चीज़ें ही होती है, इलियम, कॉलन एंड रेक्टम, तीन चीज़ें होती है। फिर इसके बाद में एनएस से होके एक्सक्रीट होता है, वो बाहर एक्सक्रीट आउट कर दिया जाता है। फिर उसके बाद में अपन ये डायग्राम भी देख ले, इसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले दे रखा अपन को हेड के बारे में, फिर उसके बाद में ग्लैंडुलर पोर्शन है जहाँ पे ग्लैंड्स प्रेजेंट होती है, तो ग्लैंडुलर पोर्शन हो गया, सलाइवरी रिजर्वियर हो गया, ये सलाइवरी रिजर्वियर। फिर उसके बाद में ईसोफेगस हो गया जहाँ से फूड कहाँ पे जाएगा, ये क्रॉप के अंदर, और क्रॉप के बाद में ये गिजार्ड के अंदर चला जाता है। ये जो होता है ना, ये छोटा सा, वो क्या होता है, गिजार्ड होता है। गिजार्ड के अंदर ये हिपैटिक सीके हो गए। हिपैटिक सीके क्या करते हैं, एच सी एल का सिक्रेशन करते हैं, कोई भी डाइजेस्टिव एंजाइम का सिक्रेट करते हैं। फिर ये मिडगट हो गया। फिर उसके बाद में नीचे चलते थोड़ा माल्फिजियन ट्यूबुल्स प्रेजेंट होती है एक्सक्रीन एक्सक्रीशन के लिए। अगर अपन कोई से कोई अपन से पूछ ले क्या है ना, क्या बोलते हैं, ये जो कॉकरोच होता है इसके अंदर एक्सक्रीशन किसकी हेल्प से होता है, तो माल्फिजियन ट्यूबुल्स प्रेजेंट होती है इसके अंदर। और जैसे कि मैंने बताया था इलियम, कॉलन एंड रेक्टम, तीन पार्ट होते हैं इसके अंदर। तो इलियम, ये जो पार्ट है इलियम, फिर उसके बाद ये कॉलन हो गया, फिर ये रेक्टम हो गया, ये एनस हो गया। एनस के बाद तो alimentary canal of the cockroach, cockroach के अपन ने एलिमेंट्री कैनाल देख लिया। फिर उसके बाद में बात करें ब्लड वेस्कुलर सिस्टम की, तो ब्लड वेस्कुलर सिस्टम में ओपन टाइप होता है, इसका जो ब्लड वेस्कुलर सिस्टम होता है ओपन टाइप होता है। Visceral organs, visceral organs bathed in the haemolymph, जो सारे के सारे जो ऑर्गन्स होते हैं वो हीमोलिम्फ के अंदर क्या होते हैं, बाथ हो जाते हैं। Colourless plasma with the haemo haemocytes, colourless plasma होता है मतलब इसके अंदर प्लाज्मा में कलर नहीं होता है, विद the haemocytes यानी हीमोसाइट्स उसके अंदर प्रेजेंट होती है, जैसे आरबीसी, इरिथ्रोसाइट, ल्यूकोसाइट्स होती है, वैसे हीमोसाइट्स होती है इसके अंदर प्रेजेंट होती है, कलरलेस प्लाज्मा होता है। फिर उसके बाद में heart consist of the elongated, elongated muscular tube, elongated यानी लंबी मस्कुलर ट्यूब से बना हुआ होता है, differentiated into the funnel shaped chambers with the ostia. Funnel shaped chapters, funnel shaped chambers के अंदर ये क्या होती है, डिफरेंशिएटेड होती है विद the ostia यानी ओस्टिया के साथ में on the either side. Ostia क्या होता है, इसके आइदर साइड में होते हैं, और ये क्या होती है, डिफरेंशिएट होती है फनल शेप्ड चैम्बर्स के चैम्बर्स के अंदर। और उसके बाद में अपन बात करें Into the heart through the ostia. अब ये ऑस्टिया से क्या होता है, ऑस्टिया से सीनियस से ब्लड क्या है, सीनियस से आएगा ऑस्टिया के थ्रू कहाँ पे एंटर कर जाएगा इसके अंदर, pumped in anteriorly to the sinus again. अब वापस से क्या है, सीनियस से आएगा और ऑस्टिया के थ्रू में आएगा, ये सीनियस से ऑस्टिया के थ्रू आता है और वापस से इसको सीनियस में वापस से पंप बैक कर दिया जाता है। और ब्लड इस कलरलेस होता है जिसको हीमोलिम्फ बोला जाता है। हीमोलिम्फ मतलब इसके अंदर कोई भी कलर नहीं होता। फिर उसके बाद में रेस्पिरेटरी सिस्टम की बात करें तो नेटवर्क ऑफ द ट्रैकिया, खूब सारे ट्रैकियाज का नेटवर्क होता है रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंदर, which opens through, which opens through the eight tier, eight pairs of spiracles, जो ओपन होता है through the eight pair of spiracles. Spiracles regulate by the sphincters, spiracles regulate by the sphincters. ये जो स्पेसिकल्स होते हैं ये स्पिंटर्स के द्वारा रेगुलेट किए जाते हैं। Network of the trachea and open, ये वापस से देख लेते हैं एक बार। रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है network of the trachea which opens through the ten pair of, ten pair of spiracles. अब इसके अंदर क्या होता है, टेन पेयर ऑफ स्पेसिकल्स निकले होते हैं इसकी बॉडी से पहले से सीधे खुद ही बाहर की तरफ निकले होते हैं। और स्पेसिकल्स रेगुलेट होते हैं किससे, स्पिंटर्स, जो कि मतलब आ, कोई भी स्पिंटर प्रेजेंट होता है, मतलब आ, गेट टाइप में प्रेजेंट होते हैं जो बंद कर लेते हैं फिर खोल देते हैं फिर बंद कर देते हैं फिर खोल देते हैं, वो स्पिंटर से रेगुलेट होते हैं। और oxygen delivery directly to the cells, और सेल्स को डायरेक्टली ऑक्सीजन मिलती है यहाँ पे, कोई भी हार्ट वार्ट इसका कोई वो रोल नहीं होता ब्लड का। फिर उसके बाद में एक्सक्रीशन एंड ऑस्मो रेगुलेशन की बात करें तो माल्फिजियन ट्यूबुल्स, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया, माल्फिजियन ट्यूबुल्स यूरिकोटेलिक होते हैं, यूरिक एसिड का सिक्रेशन करते हैं और एक्सक्रीटिव प्रोडक्ट के रूप में यूरिक एसिड मतलब बहुत ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन, सबसे ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन का सिक्रेशन करते हैं। माल्फिजियन ट्यूबुल्स होती है इसके अंदर एक्सक्रीशन के लिए। फिर उसके बाद में नर्वस सिस्टम की बात करें तो नर्वस सिस्टम में क्या होता है, consist of the series of the fused segmentally segmentally arranged ganglia. Segmentally segmentally arrange ganglia होता है, इसके अंदर गैंग्लिया प्रेजेंट होते हैं खूब सारे, सेगमेंटली अरेंज होते हैं जो भी एक के बाद एक के बाद एक के, uh, वैसे joint joint by pair of longitudinally connectives on the ventral side. Ventral side यानी पीछे की, वेंट्रल साइड यानी आगे की साइड में क्या होता है, खूब सारे गैंग्लिया अरेंज होते हैं, थ्री गैंग्लिया होते हैं थॉरेक्स के अंदर, जो थॉरेक्स होता है उसके अंदर थ्री गैंग्लिया होते हैं और सिक्स होते हैं एब्डोमेन के अंदर। Brain is represented by the super oesophageal ganglia. जो ब्रेन होता है वो क्या होता है, सुपर, उसमें सुपर ऑइसोफेगल गैंग्लिया प्रेजेंट होता है। Each eye consist of two thousand of hexagonal ommatidia, और हर एक आई होती है जो मतलब कंपाउंड आई होती है इसकी कॉकरोच की, उसमें टू थाउजेंड, टू, टू थाउजेंड नहीं, टू हंड्रेड हेक्सागोनल ओमेटीडिया होते हैं। ऐसे हेक्सागोनल ओमेटीडिया प्रेजेंट होते हैं किसके अंदर, कॉकरोच की आई के अंदर। कितने, टू हंड्रेड, तो 200 हेक्सागोनल ओमेटीडिया प्रेजेंट होते हैं। फिर उसके बाद में रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करें तो रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात, बात करें तो सबसे पहले मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करें तो pair of testis, a pair of testis होते हैं फोर टू सिक्स सेगमेंट, चार से छः सेगमेंट के अंदर। तो ये बात किसकी कर रहे हैं अपन, एब्डोमेन की। तो एब्डोमेन के अंदर क्या होता है, फोर टू सिक्स सेगमेंट है ना, टेस्टिस होते हैं फोर टू सिक्स सेगमेंट के अंदर। और उसके बाद में वेस्ट डिफरेंस होती है, वेस्ट डिफरेंस के बाद में इजैकुलेटरी डक्ट होता है और उसके बाद में मेल गोनोफोर होता है। मेल गोनोफोर वो चीज़ होती है जो आ, किसी टिश्यू से आ, मतलब कवरिंग होती है मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की जो या फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की जो कवरिंग होती है, एक्सटर्नल जेनिटेलिया की, तो उसको बोला जाता है गोनोफोर या फैलोमियर बोला जाता है। तो वो होती है लास्ट में जाके इजैकुलेटरी डक्ट, फिर मेल गोनोफोर हो गया। फिर ग्लैंड्स की बात करें तो सेमिनल वेसिकल्स प्रेजेंट होती है जो स्टोर करती है स्पर्म्स को। फिर उसके बाद में मशरूम शेप्ड ग्लैंड होती है जो सिक्स टू सेवन सेगमेंट के अंदर होती है। फिर उसके बाद में बात करें अपन फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की, तो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में पेयर ऑफ ओवरीज, एक पेयर होता है ओवरीज का, ए पेयर ऑफ ओवरीज, और क्या बोलते हैं with the eight ovarian tubules, eight ovarian tubules, eight आठ ओवरियन ट्यूबल्स होती है, मतलब आठ आठ ओवरियन ट्यूबल्स होती है इसके अंदर। और उसके बाद में ओविडक्ट हो गया, फिर जेनिटल जेनिटल चैम्बर हो गया, फिर sperms transfer through the spermatophores, sperm होते हैं वो स्पर्म स्पर्मेटोफोर्स से ट्रांसफर होते हैं। Female produce nine to ten ootheca, और जो हर कोई फीमेल होती है वो नाइन टू टेन ऊथिका मतलब एग टाइप में से ऐसे ऊथिका बनाती है नाइन टू टेन, जिसके अंदर fertilized eggs are encysted in the capsules. जो फर्टिलाइज्ड एग्स होते हैं वो encysted in the capsules called as the ootheca. Ootheca contain about four to fourteen to sixteen eggs. अब ये हर एक ये सारे के सारे नाइन टू टेन ऊथिका रिलीज करती है, तो इन टोटल ऊथिकाओं में ना, ये सारी की सारी जो ऊथिकाएँ प्रेजेंट होगी ना इसके अंदर, तो उसमें फोर्टीन टू सिक्सटीन एग्स तो मिल ही जाते हैं एवरेज में। फिर उसके बाद में development of the Periplaneta americana, paurometabolous, paurometabolous incompleted metamorphosis, paurometabolous होता है मतलब इनकम्प्लीटेड मेटामॉर्फोसिस होता है। और nymph grows into the nymph होता है जो मतलब छोटा बच्चा आता है, grows into moulting thirty times, thirty time moult होता है वो to reach the adult form, adult form तक रीच करने के लिए उसको थर्टी टाइम माउंट करना पड़ता है। फिर उसके बाद में interaction with the man, man के साथ में क्या इंटरेक्शन होता है, क्या मैन के काम में आते हैं, खराब होते हैं मैन के लिए, क्या चीज़ होते हैं। पेस्ट डेस्ट्रॉय फूड, पेस्ट ये बेकार होते हैं क्योंकि ये डेस्ट्रॉय कर देते हैं फूड एंड कंटामिनेटेड, फूड को बेकार कर देते हैं और कंटामिनेट कर देते हैं, मतलब अशुद्ध बना देते हैं फूड को। और can transmit variety of the bacterial disease, बहुत सारे बैक्टीरियल डिजीज ट्रांसमिट कर सकते हैं एज ए वेक्टर। फिर उसके बाद में ये सारा जो है यहाँ तक का चैप्टर ये खत्म हो चुका है। फिर इसके बाद में कुछ क्वेश्चन दे रखे हैं तो वो आप देख लीजिएगा, ये आपके वही क्वेश्चन है। तो मैंने तो वीडियो पूरी कर दी है, बस आपका एक काम रह गया है, जल्दी से जल्दी जाके अभी के अभी वीडियो को लाइक कर दो, और जो भी चैनल पे न्यू आया वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करते के जाना, ताकि मैं भी किसी के लिए तो वीडियो बनाऊँ यार, कोई तो देखे मेरी वीडियो को, मेरे को भी खुशी होगी कोई ना कोई तो देख रहा है। वीडियो को पूरी ज़रूर देखा करो, क्योंकि थोड़ी देखते हो तो फिर आपको भी याद नहीं होगा। मैं पक्का बोल रहा हूँ ये सारे के सारे नोट्स है वो ऐसे कोई ख़राब नोट्स नहीं है, एकदम सही नोट्स हैं और आपके प्रिपरेशन के लिए बहुत बेस्ट नोट्स हैं, और बोर्ड के लिए तो और भी ज़्यादा बेस्ट नोट्स है। बोर्ड नहीं है, इलेवंथ क्लास है, समझने के लिए भी बहुत अच्छे तरीके से भी ये नोट्स दे रखे हैं। और कोई भी और सब्जेक्ट्स की भी अगर आपको वीडियो देखनी है तो वो भी मैं डालता हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे, आप देख सकते हो मेरे चैनल में जाके। तो ओके एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, जल्दी से मैं अपलोड करूँगा।